मेरे प्यारे साथियों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे Supreme Court की उस टिप्पणी पर बात करने जा रहा हूं जिसमें Supreme Court ने तथाकथित BULLDOZER न्याय को रोकने की बात कही है। इस पर हम लोग थोड़ी सी बातें करेंगे। ये घटना कई दिनों से चल रही है। BULLDOZER क्या है? किसी ने अपराध किया और अपराधी के घर को कुछ दिनों के बाद राज्य की सरकार के द्वारा गिरा दिया गया। किससे गिराया गया? BULLDOZER से ध्वस्त कर दिया गया। क्यों किया गया? क्योंकि यह अपराधी था। तो इसको लेकर के फिर बाकायदे Supreme Court में याचिकाएं दायर की गई और Supreme Court उन याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। अभी सुनवाई पूरी नहीं हुई है, याद रखिए, अभी सुनवाई चल रही है। लेकिन Supreme Court ने कुछ ऐसी बातें कही हैं कि मुझे लगा कि नहीं, इस पर बात की ही जानी चाहिए। दो पॉइंट यहां बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। देखिए, BULLDOZER कौन चला रहा है? सरकार चला रही है, यानी कि प्रशासन चला रहा है। तो प्रशासन हो गया और आप सिविल सर्वेंट बनकर के प्रशासन का ही हिस्सा बनने जा रहे हैं, तो आपके लिए जरूरी हो गया। और दूसरा Supreme Court है, इसमें न्याय शब्द भी है, जुडिशरी भी है। तो जुडिशरी भी है और प्रशासन भी है। चूंकि इस एक घटना में दो तंत्र विद्यमान है, एक प्रशासकीय तंत्र और दूसरा न्यायिक तंत्र, इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, राइट। तो अब हम Supreme Court ने क्या कहा है इसके बारे में जानते हैं। मैं आपको पृष्ठभूमि बता चुका हूं। किसी ने अपराध किया, अभी अपराध सिद्ध नहीं हुआ, याद रखिए, अभी अपराध सिद्ध नहीं हुआ है, और बाकायदे सजा देने के तौर पर उसका घर गिरा दिया गया, ध्वस्त कर दिया गया। और ऐसा एक दो के साथ नहीं हुआ है, कई कई के साथ किया गया है, और एक दो राज्यों में ही नहीं हुआ है, कई कई राज्यों में हुआ है। इन स्थितियों को देखते हुए Supreme Court ने इससे पहले 2 सितंबर को साफ तौर पर आदेश दिया था कि नहीं, अब ऐसा नहीं किया जाना चाहिए और हम इसके लिए राज्य सरकारों को गाइडेंस जारी करेंगे, दिशा निर्देश जारी करेंगे कि किन किन स्थितियों में ऐसा किया जा सकता है। लेकिन अनफॉर्चुनेट पार्ट ये रहा कि Supreme Court के यह कहने के बाद भी कुछ घटनाएं घटित हुई और बाकायदे अभी जब Supreme Court अपनी बात रख रहा था तो उसने इस घटना को लिया भी और साफ तौर पर कहा कि 2 सितंबर को हमने कहा था और हमारे आदेश के बावजूद BULLDOZER का महिमा मंडन हुआ है और कहा गया बाकायदे, मैं यहाँ किसी राज्य के प्रमुख का या किसी प्रशासकीय प्रमुख का नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन साफ तौर पर कहा गया कि BULLDOZER चलता रहेगा और यह इस पर निर्भर करता है कि स्टीयरिंग किसके हाथ में है। तो नो डाउट स्टीयरिंग तो प्रशासन के हाथ में है, यानी कि Supreme Court ने जो आदेश दिया था साफ घोषित तौर पर उसकी अवहेलना की गई। तो क्या सच में यह किया जाना चाहिए? आपके लिए मैं सोचने को, विचार करने को कुछ प्रश्न दे रहा हूं, इन पर आप विचार कीजिए, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी। क्या सच में प्रशासन को Supreme Court के इस आदेश की अवहेलना करनी चाहिए थी या कि इस पर बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया जाना चाहिए था? क्या करना चाहिए था? और यदि प्रशासन न्यायिक अवहेलना करने लगा तो फिर स्थितियां क्या होंगी लॉ एंड ऑर्डर की या लोकतंत्र की, इस पर आप विचार कीजिएगा। Supreme Court ने क्या कहा? Supreme Court ने कहा साफ तौर पर कि यह जो तथाकथित BULLDOZER न्याय है, अखबार इसे BULLDOZER न्याय के रूप में लिख रहे हैं, ये जो तथाकथित BULLDOZER न्याय है ये संविधान के बिल्कुल विपरीत है, संविधान के अनुकूल नहीं है। मौलिक अधिकारों का तो देखिए साफ तौर पर उल्लंघन है ही। उदाहरण के तौर पर एक तो मैं पॉइंट रख चुका हूं कि ठीक है अपराधी है लेकिन सिद्ध तो नहीं हुआ है, और जब तक अपराधी सिद्ध न हो जाए तब तक आप उसे अपराधी नहीं कह सकते, वो अभियुक्त है। उसके लिए जिस शब्द का प्रयोग किया जाता है वह है अभियुक्त। चलिए कोई अगर अपराधी भी है, मान लीजिए अपराध भी सिद्ध हो गया है, तो क्या आप उसका घर गिरा देंगे? अपराधी को आपको दंड देना है और जब किसी का घर गिराया जाता है तो वह दंड सिर्फ अपराधी को नहीं दिया जा रहा है, उसके पूरे परिवार को दी जा रही है वो सजा। तो क्या न्यायालय में या हमारे नियम में कोई ऐसी व्यवस्था है कि पूरे परिवार को सजा दी जाए, पूरे परिवार के सिर के ऊपर से छत छीन ली जाए? और अगर आप ऐसा करते हैं तो क्या यह जीवन का जो मौलिक अधिकार है, राइट टू लाइफ, क्या उसके विरुद्ध नहीं है? राइट टू लाइफ, सपोज आप सोच करके देखिए, कुछ ऐसे अपराध होते हैं जिस पर न्यायालय मृत्युदंड सुनाते हैं और बाकायदे अगर मृत्युदंड की सजा सुनाई जा रही है तो डेफिनेटली अपराध तो बहुत गंभीर किस्म का होगा ही, तभी सुनाया गया मृत्युदंड। लेकिन क्या जिनको मृत्युदंड सुनाया जाता है उनके परिवार वालों के घर छीन लिए जाते हैं या उनके परिवार वालों के घर ध्वस्त कर दिए जाते हैं? जिसने अपराध किया है उसका जीवन खत्म हो गया, लेकिन परिवार वाले तो सुरक्षित हैं। तो ये कौन सा न्याय है कि उनके घर गिरा दिए जाएं? तो Supreme Court ने साफ तौर पर कहा कि अब कभी भी ऐसा नहीं किया जाना चाहिए बिना हमारी अनुमति के। कोई भी घर अब ऐसा नहीं होगा और पूरे देश में आपराधिक मामलों के आरोपियों सहित किसी भी तरह का ध्वस्तीकरण नहीं होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर कोई अवैध रूप से ध्वस्तीकरण का मामला है तो भी वह अभी संविधान के मूल्यों के खिलाफ है। देखिए क्या कह रहे हैं, मान लीजिए कि किसी ने अवैध रूप से कोई मकान बना लिया है, तो यह भी संविधान के विरुद्ध है कि आप उसके मकान को ध्वस्त कर दें। उसकी अपनी एक प्रक्रिया है। हालांकि जब बाकायदे कोर्ट में बहस हो रही थी तो कुछ लोगों ने, जो उधर से वकील थे, उन्होंने बाकायदे बताया कि कैसे कैसे प्रक्रियाएं अपनाई गई हैं। उसकी भी Supreme Court ने धज्जियां उड़ा दी। उन्होंने कई और ऐसे क्रॉस क्वेश्चन किए कि जिनका जवाब वकीलों के पास नहीं था। इसके साथ ही साथ एक बात Supreme Court ने और कही है कि ये जो हमारा आदेश है ये आरोपियों की निजी संपत्ति को लेकर है, उनकी जो निजी संपत्ति है। लेकिन अगर सड़क पर कोई अवैध निर्माण है, फुटपाथ पर कोई अवैध निर्माण है, रेलवे ट्रैक पर अवैध निर्माण है, जल स्रोतों पर कुछ ऐसा हो रहा है, तो हमारा आदेश उन पर लागू नहीं होगा, उन्हें ध्वस्त किया जा सकता है। यानी कि Supreme Court ने अभी जो बात कही है उसमें व्यावहारिकता का भी ख्याल रखा है। मतलब ऐसा नहीं है कि उन्होंने प्रशासन के हाथ पूरी तरह से बांध दिए हैं, ऐसा नहीं किया है। प्रशासन को कुछ छूट भी उन्होंने दी है। दोस्तों, एक ऐसा मामला आया कि जो मकान था वह पत्नी के नाम पर था और जो अपराधी था वो पति था। तो जब मकान ध्वस्त किया गया तो किसका मकान ध्वस्त किया गया? वह मकान जो पत्नी के नाम पर था, पति के नाम पर था ही नहीं। तो यहां फिर सवाल उठता है कि ये किस तरह का न्याय हुआ, आपने पत्नी के मकान को ध्वस्त कर दिया। तो इसमें बहुत सारे अभी सवाल उठने वाले हैं क्योंकि सुनवाई तो अभी जारी है। तो Supreme Court का यह कहना बिल्कुल सही है कि running a bulldozer over the law of the land, यानी कि जो एग्जीक्यूटिव हैं, अभी हमारे जो एग्जीक्यूटिव हैं वो क्या कर रहे हैं, executive is running a bulldozer over the law of land, यानी कि वो एक तरीके से कहीं ना कहीं कानून को ही ध्वस्त कर रहे हैं। दोस्तों, अभी इस पर सुनवाई जारी है और हम देखते हैं कि फाइनली Supreme Court क्या कहता है। लेकिन हम ये सब पढ़ने के बाद, सुनने के बाद अनुमान लगा सकते हैं कि कोर्ट क्या कहने वाला है। एक बात कोर्ट ने और बहुत इंपॉर्टेंट कही है जो आपको मालूम होनी चाहिए और इसे आप नोट भी कर सकते हैं, क्योंकि जो Supreme Court की टिप्पणियां हैं मुझे लगता है कि आंसर राइटिंग में ये बहुत ज्यादा मायने रखेंगी, और खासकर वे स्टूडेंट जो अभी मेंस में अपीयर होने जा रहे हैं उन्हें भी मेरी सलाह है कि ये जो घटनाएं अभी हुई हैं, अगर गुंजाइश निकलती है तो इन घटनाओं का उल्लेख वो बाकायदे अपने उत्तर में करें। Supreme Court ने एक बात और कही, सच पूछे तो जो मुझे बहुत अच्छी लगी और वो ये है कि कार्यपालिका जज नहीं हो सकती। एग्जीक्यूटिव जो है, यानी कि कार्यपालिका के जो मेंबर्स हैं, अपने को जज न समझें, वो जज नहीं हो सकते। और आप जानते हैं कि संवैधानिक दृष्टि से हमारे यहां शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत है, एग्जीक्यूटिव, जो कानून को लागू करते हैं, लेजिस्लेचर जो कानून बनाते हैं और जो कानून की व्याख्या करते हैं, कानून पर अपना मत देते हैं, न्याय उपलब्ध कराते हैं जनता को, जुडिशरी। हमारे ये तीन स्तंभ हैं और इन तीनों की जो शक्तियां हैं वो बिल्कुल अलग-अलग हैं। हम ये जरूर देख रहे हैं कि जो एग्जीक्यूटिव की शक्तियां हैं और जो खासकर जो लेजिस्लेचर की शक्तियां हैं उनमें काफी कुछ ओवरलैपिंग होने लगी है। लेकिन एक अच्छी बात है कि अभी भी जो जुडिशरी की शक्ति है हमारे यहाँ वो अभी इंटैक्ट बनी हुई है। इसलिए बीच-बीच में आपको बाकायदे जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच में कहा सुनी की स्थिति पैदा होती हुई सुनाई पड़ती होगी, अखबारों में भी आप पढ़ते होंगे इसके बारे में। लेकिन जुडिशरी ने अपने आप को किसी तरह से बचा कर रखा हुआ है। एक घटना कुछ दिनों पहले अखबार में छपी थी। गणेश पूजन के दिन हमारे प्रधानमंत्री जी Supreme Court के चीफ जस्टिस के यहाँ उनकी पूजा में शामिल होने के लिए गए थे और उनकी तस्वीरें अखबारों में आई। इसको लेकर के बहुत से सवाल उठे और ऐसा लगा कि जो एग्जीक्यूटिव है वो कहीं ना कहीं Supreme Court को प्रभावित करने की कोशिश कर रहा है, यानी कि जुडिशरी को प्रभावित करने की कोशिश कर रहा है। मैं व्यक्तिगत रूप से यहाँ ये कहना चाहूंगा कि हमें इसके आधार पर यह निष्कर्ष नहीं निकाल लेने चाहिए। ऐसा होता नहीं है। ये जो ऊंचे ऊंचे पदों पर बैठे हुए हैं वो अपने पद की गरिमा को जानते हैं, इस तरह की घटनाओं से वे प्रभावित नहीं होते और यदि वे इस तरह की घटनाओं से प्रभावित होने लगे तो उनके जीवन में तो और भी न जाने किस तरह की घटनाएं घटित होती होंगी, कभी धर्म को लेकर के, कभी परिवार के सदस्यों को लेकर के, कभी जाति को लेकर के, कभी क्षेत्र को लेकर के। तो क्या इनका प्रभाव उनके निर्णयों पर पड़ता होगा? नहीं। तो ठीक है, व्यक्तिगत स्तर पर जो जज हैं वो व्यक्ति भी हैं और व्यक्तिगत स्तर पर जो प्रधानमंत्री हैं वो एक नागरिक भी हैं। तो मुझे लगता है कि इसे इस रूप में देखने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज के विषय के बारे में बस इतना ही और दोस्तों इसी के साथ ही आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को अब यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।